नमस्कार, Crico देख रहे हैं आप, मैं हूं raunak और कल खेले गए दो मैचों के नतीजों ने इंडियन टी ट्वेंटी लीग के पॉइंट्स टेबल में फिर से गर्मी ला दी है। पहले मैच में बेंगलुरु ने राजस्थान को 112 रनों से हराकर न सिर्फ अपनी प्लेऑफ की उम्मीदों को जिंदा रखा बल्कि अपना नेट रन रेट भी सुधार लिया। इसके अलावा दिन के दूसरे मुकाबले में चेन्नई को कोलकाता ने छह विकेट से हराया और चौंका डाला सभी को। इन दोनों मैचों का पूरा डिटेल ब्यौरा, हालचाल और बवाल हमने अपने nopo चैनल पर काटा है, जाके उस चैनल पर जरूर देखना। फिलहाल यहां पर हम बात करेंगे उस खिलाड़ी की जिससे पिछले छह महीने में टीम इंडिया के परमानेंट कैप्टन के तौर पर देखा जा रहा है। गेस कर सकते हैं उस खिलाड़ी का नाम? सही पकड़े हैं, Hardik पांड्या। भारत के पूर्व कोच रवि शास्त्री का मानना है कि अगला पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप एक साल बाद यानी साल 2024 में खेला जाना है। ऐसे में इंडियन टीम की कमान Hardik पांड्या को परमानेंटली दे देनी चाहिए। 2024 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कई नए चेहरे देखने को मिलेंगे, मगर टीम को लीड करने में इस समय भारतीय क्रिकेट के पास Hardik से बेहतर ऑप्शन कोई नहीं है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है।
Hardik पहले ही टी ट्वेंटी में भारतीय टीम के स्टैंड बाय कप्तान हैं, इसीलिए अगर वो फिट रहते हैं तो वही कप्तान रहेंगे। वैसे एक अपडेट जो गुजरात के खेमे से इस वक्त आ रही है वो ये कि Hardik की पीठ में मोच है और इसी वजह से उन्होंने मुंबई के खिलाफ पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं की थी। अब सवाल ये है कि Hardik की चोट कितनी गौतम है, सॉरी गंभीर है। इस बारे में तो गुजरात के बॉलिंग कोच ने भी कुछ नहीं बताया, लेकिन गुजरात के कप्तान पहले भी पीठ की चोट से परेशान रहे। 2018 में उन्हें एशिया कप के दौरान पीठ में चोट लगी थी। यही चोट 2019 में गंभीर हो गई, जिसने Hardik के करियर को मुश्किल में डाला था। पीठ की सर्जरी के बाद ही Hardik ने आईपीएल 2022 से वापसी करते हुए टीम को चैंपियन बनाया था। Hardik को अपनी पीठ का खास ख्याल रखना होगा क्योंकि विराट और रोहित के बाद उन्हीं को टीम इंडिया को लीड करना है। और इसी बात को रवि शास्त्री भी मानते हैं। शास्त्री का कहना है कि सेलेक्टर्स अब नई दिशा में सोचेंगे। मौजूदा समय में हमारे सामने कई प्रतिभाशाली यंग खिलाड़ी हैं। अगर पूरी तरह से टीम का कायाकल्प नहीं होता तब भी हमें कुछ चेहरे तो जरूर दिखाई देंगे और उनके लीडर Hardik ही होंगे। इस समय रोहित शर्मा भारत के तीनों फॉर्मेट के कप्तान हैं। हालांकि साल 2022 के अक्टूबर नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में हुए पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद से उन्होंने कई इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मुकाबले नहीं खेले हैं। पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में केएल राहुल उपकप्तानी कर रहे थे, लेकिन उन्होंने भी उसके बाद से कोई भी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मुकाबला नहीं खेला है। इस दौरान भारतीय टीम ने कुल आठ टी ट्वेंटी मैच खेले और हर मैच में Hardik ने ही टीम इंडिया को लीड किया है। पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारतीय टीम के लिए बल्लेबाजी चिंता का सबब थी। सेमीफाइनल में भारतीय टीम एक सौ अड़सठ रन ही बना पाई, जिसे इंग्लैंड ने चार ओवर रहते ही अचीव कर लिया था। इसके बाद से भारतीय टीम ने कुछ नए चेहरों को आजमाया है और उनसे अच्छे रिजल्ट्स भी मिले हैं। साल 2007 से कंपेयर अगर आप करो तो शास्त्री जी ने कहा कि जैसे सचिन, सौरभ और राहुल द्रविड़ की अनुपस्थिति में एक कम अनुभवी टीम वर्ल्ड कप खेलने गई थी, इसके उलट जब साल 2024 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चयन की बारी आएगी तब Hardik के पास कई विकल्प होंगे। साल 2022 से पहले तक Hardik के पास सीनियर लेवल पर कप्तानी का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन उन्होंने न सिर्फ अपनी टीम को आईपीएल की ट्रॉफी जिताई बल्कि इस बार भी उनकी टीम सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली टीम है। वैसे आज तो Hardik की टीम के पास एक गोल्डन चांस है कमजोर हैदराबाद को हराकर अंतिम चार में एंट्री मारने का। और इस मैच के तुरंत बाद आप भी KiWE ऐप पर मेरे साथ जुड़ना, आपके जेब में दस हजार रुपए आ सकते हैं दस सेकंड के अंदर, वो भी फ्री में क्विज खेलकर। नॉलेज और पैसा दोनों चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, KiWE ऐप का लिंक दिया, उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करो। जी हाँ, दस सेकंड में दस हजार चाहते हो तो KiWE ऐप डाउनलोड करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रात को साढ़े ग्यारह बजे KiWE ऐप पर लाइव मिलना। फिलहाल यहां से चलना। Thank you for watching. जय हिंद।